यहाँ आपसे पूछा है the average of 100 numbers is 44, कि आपको बताया जा रहा है सबसे पहले कि 100 नंबर्स का जो एवरेज है वो कितना है, वो है 44। और उसके बाद कह रहे हैं the average of the 100 numbers, यानी कि ये जो 100 नंबर्स हैं एंड 4 अदर नंबर्स, इसमें 4 और नए नंबर जोड़ दें तो एवरेज कितना हो जाता है 50। ठीक है, तो सिंपल सी बात है, अगर 100 नंबर्स का जो है एवरेज है 44, इसमें 4 और नंबर जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 104, इसका एवरेज हो जाता है 50। तो आपसे पूछ रहे हैं the average of the 4, यहाँ आएगा F, 4 new numbers will be, तो जो नए 4 नंबर जोड़े हैं उसका एवरेज क्या होगा। तो चलिए जरा देख लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम निकालेंगे 100 नंबर्स का सम और उसके बाद हम निकालेंगे नम, ये जो 104 नंबर्स हैं उसका सम। तो चलिए जरा देखते हैं, इसको आप जब कैलकुलेट करेंगे तो आएगा 4400। वहीं जब आप 10450 को करेंगे तो क्या आएगा, आपको मिलता है 520, हाँ 5200। ओके, तो आपके जो 4 न्यू नंबर्स हैं, 4 न्यू नंबर्स जो हैं उसका सम कितना है, sum of 4 new number, तो वो कितना है, तो इसमें से इसको माइनस कर देंगे। तो 5200 में से जब आप 4400 को माइनस करते हैं तो आपको क्या पता चलता है कि 800 है इन 4 नंबर्स का, अ, सम। ओके, अब इन 4 नंबर्स का इन्होंने हमसे पूछा क्या है, एवरेज। तो जब हमें इनका सम पता है तो सिंपल सी बात है, आप क्या करेंगे, जो इसका सम है उसको डिवाइड कर देंगे नंबर से, जो कि नंबर कितने हैं 4। तो आपको क्या पता चलता है कि इसका जो बाकी के 4 नंबर हैं उसका एवरेज क्या है 200, and that is the answer.